ब्रेक के बाद फिर से आपका स्वागत है। सीधा सवाल देख रहे हैं आप और सीधा सवाल का सीधा जवाब देने के लिए हमारे साथ बराला साहब हैं। बराला साहब, जिस तरह से डिनर बुलाया गया उसके बाद खबरें ये भी निकलकर सामने आई कि ट्रांसफर करने के लिए फ्री हैंड दिया जा सकता है मंत्रियों को एक महीने के लिए।
देखिए, ये समय समय पर इस प्रकार का एक फैसला मुख्यमंत्री जी सब मंत्री मिलकर के लेते हैं कि कोई एक ऐसा समय कुछ इस प्रकार का हो जब मंत्रीगण अपने अनुसार या जिस प्रकार की नीचे ज़रूरतें रहती हैं विभाग की, उसके अनुसार बदलियां कर सकें।
जी। हाँ।
वो एक समय ऐसा देते हैं, हर साल इस प्रकार का होता है। और वो प्रदेश में सारी जो व्यवस्था है ठीक प्रकार से विकास के कामों की जिस प्रकार की ज़रूरत होती है उनके इम्प्लीमेंटेशन के लिए व्यवस्था बनाए रखने के लिए ज़रूरी होता है, वो दिया भी जाता है।
हम्म। जी, क्या उससे पारदर्शिता के जो दावे आप लोग करते हैं उन पर किसी तरह का असर होगा?
नहीं, देखिए, उसमें कहीं कोई ये पारदर्शिता के ऊपर कहीं कोई इस प्रकार का कोई आक्रमण इस बात का हो ट्रांसफ़र का, ये तो एक सामान्य एक प्रक्रिया होती है।
जी। हम्म।
और ये कोई कोई नई व्यवस्था हमारी सरकार ने नहीं की है, बल्कि हमारी सरकार ने तो एक दूसरी नई व्यवस्था की है। आपने देखा होगा एजुकेशन का विभाग है, इतना बड़ा विभाग शिक्षा का, जिसमें हजारों की तादाद में शिक्षक हैं, उनका एक क्लिक से एक बटन दबा करके उनका ट्रांसफर कर दिया जाए, ऐसी पॉलिसी हरियाणा प्रदेश में पहली बार आई है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल, तभी तभी सवाल किया गया। आपकी उपलब्धियों की फहरिस्त में ये बड़ा नाम है कि ऑनलाइन ट्रांसफर हम कर रहे हैं।
जी।
आप लोगों की ओर से बार बार मंच से कहा भी जाता है कि अब पर्चियां देकर तबादले करवाने वाला या फिर जेबें भर के हम तबादले नहीं करते, क्या उस पर नेगेटिव इंपैक्ट नहीं होगा?
जी। जी। हम्म, जी। देखिए, मैं एक बात कहता हूँ, व्यवस्था बनाना सरकार का पहला काम है और सरकार की प्राथमिकता में वही चीज़ें हैं।
हम्म।
अब आप देखिए ना, जब आ, कोई भी शिक्षा का अगला सत्र शुरू होता था उससे पहले कितने अध्यापक हर रोज सैकड़ों की संख्या में चंडीगढ़ आते थे तबादले के लिए, आ जाते हैं क्या?
हम्म। हाँ।
कोई नहीं आता।
हम्म।
इसी प्रकार से दूसरे विभागों में भी ये पॉलिसी बनाई जा रही है ताकि हर विभाग एक व्यवस्थित तरीके से आ, काम करे और रोजमर्रा की जो ट्रांसफर की जो एक तलवार लटकती थी अधिकारी कर्मचारी के ऊपर, वो बिल्कुल बंद हो जाए।
हम्म। हम्म।
ये प्रयास है, ये रंग ला कर लेकर के आ रहा है।
तो ये मंत्रियों को मनाने, मान मनोबल की कोशिशें न की है, ये व्यवस्था में किस तरह का बदलाव है?
देखिए, इसमें कोई मान मनोबल की बात नहीं है।
हम्म।
देखिए, मंत्रीगणों को अपने विभाग को ठीक प्रकार से चलाना होता है, नीचे से ऊपर तक उनके पास जो फीडबैक आता है उसके आधार पर काम उनको करना होता है।
जी। हम्म।
तो मंत्रीगण अपना भी उसमें आ, उसमें अपना जोड़ करके भी कैसे कैसे उनको करना है ये फैसला लेंगे मंत्रीगण।
जी, साहब को संगठन से सरकार में भेजा जा सकता है।
देखिए, सुगबुगाहट का मुझे नहीं पता क्या है, लेकिन मैं एक पार्टी का, भारतीय जनता पार्टी का एक सामान्य कार्यकर्ता हूँ।
हम्म। हम्म।
मेरे बारे में फैसला लेने का अधिकार मुझे नहीं है।
जी।
मेरे बारे में फैसला मेरी पार्टी ने लेना, मेरे संगठन ने लेना। मुझे अध्यक्ष की जिम्मेवारी दी गई, मैं मेरा सौ प्रतिशत देने का प्रयास करता हूँ।
आपकी पार्टी के राष्ट्रीय प्रमुख आए बराला साहब और दावा ये किया गया कि दो लाख तक लोग पहुंचेंगे, उससे ज्यादा पहुंचेंगे।
देखिए, दावा किसने क्या किया
हम्म।
ये एक अलग बात है। हमने इस प्रकार का कोई दावा नहीं किया कि दो लाख लोग पहुंचेंगे। हमने एक बात कही कि हमारे हमारे हमने एक बात कही कि हमारे हर बूथ से कार्यकर्ता आएगा।
एक लाख बाइक पर सवार होकर। जी। हम्म। हम्म।
हमने पांच पांच ऐसे मोटरसाइकिल वाले कार्यकर्ताओं की एक सूची बनाई, यानी कि बूथ के कार्यकर्ताओं का सम्मेलन हमने तय किया और वो भी मोटरसाइकिल पर एक स्थान पर इकट्ठे हैं, वो हमने तय किया।
हाँ। हम्म।
क्या इस प्रकार का दुस्साहस दूसरी पार्टी कर सकती है क्या? क्या बूथ पर, क्या बूथ के कार्यकर्ता को मोटरसाइकिल पे बुला करके कहीं वो कोई बड़ा सम्मेलन करने का विचार कर सकते हैं क्या?
हम्म।
ये हमने विचार ही नहीं किया। एक बहुत सफल कार्यक्रम हमने,
शुरुआत में जब तैयारियां की गई उस वक्त ये कहा गया कि ऐतिहासिक रैली होगी, उसके बाद भीड़ देखकर कहा गया कि कार्यकर्ता ये सम्मेलन है।
देखिए एक बात बताइए आप, विपक्ष क्या कहता है इस बात की हमें चिंता नहीं है।
जी। हम्म।
मैं विपक्ष को चुनौती देता हूं कि विपक्ष इस प्रकार का कार्यक्रम करके दिखा।
तो अगर भीड़ कम देखी तो क्या मानकर चला जाए कि बीजेपी के कार्यकर्ता कम हैं?
देखिए, हम ये नहीं मान करके चलते भीड़ कम रही, ये बिल्कुल नहीं।
हम्म। आप नहीं चलते। हम्म। जी।
हमारा एक बहुत ही सफल और ऐतिहासिक कार्यक्रम था जींद की मोटरसाइकिल रैली का, उस सम्मेलन का।
हम्म।
इसको हम बिल्कुल सौ प्रतिशत इसको सफल मान करके चलते हैं।
कानून व्यवस्था को लेकर सवाल उठते रहे कि कानून व्यवस्था के मामले में आपकी सरकार फेल रही।
देखिए, दो तरह की चीज़ें इस मामले में अगर हम आकलन करें, एक व्यक्ति से व्यक्ति का विवाद, इस प्रकार के झगड़े, कई बार उसमें मर्डर भी होते हैं, एक ये होता है। एक होता है कहीं गैंगवार होना जिसमें पूरी तरह से कानून व्यवस्था की धज्जियां उड़ जाएं।
हम्म।
ये दोनों ही जो चीज़ें हैं किसी भी रूप में स्वीकार्य नहीं है। किसी विधायक ने, किसी मंत्री ने, किसी मंत्री ने, विधायक ने किसी को बचाने का प्रयास किया, एक भी मौका ऐसा नहीं है।
लेकिन रामपाल प्रकरण की बात, जाट आंदोलन की बात, ठीक है, डेरा प्रमुख की बात कर ली जाए, ये तीनों ही एपिसोड बहुत बड़े रहे अपने आप में, सरकार घिरी इनको लेकर, कानून व्यवस्था पर सवाल उठे इनको लेकर, क्या उस लिहाज से थोड़ा मानते हैं कि थोड़ा बेहतर हो सकता था?
जी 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 जी। नहीं, देखिए, इसमें जैसे मैंने पहले कहा, संपूर्ण कुछ चीज़ें नहीं होती।
जी।
सरकार बहुत अच्छे के लिए प्रयास कर रही है और उसमें अच्छा हो सकता था, ये बातें कही जा सकती हैं।
हम्म। साथ ही जिस तरह से ब्यूरोक्रेसी हावी है, ये भी आरोप लगते हैं कि बार-बार तबादले करने की जरूरत कैसे पड़ती है सरकार को, साढ़े तीन से ज्यादा साल आप लोगों को हो गए।
देखिए, इसमें तबादले की जैसे मैंने बात कही, तबादले सरकार की एक सामान्य प्रक्रिया होती है और ब्यूरोक्रेसी हावी है इस बात को मैं स्वीकार नहीं करता।
हम्म। हम्म।
पूर्व में किस प्रकार से अधिकारियों से काम लिए जाते थे, धमकाया जाता था, डराया जाता था, वो परंपरा और वो कार्य पद्धति, वो संस्कृति इस सरकार में कम से कम नहीं है।
जी। हम्म।
अधिकारियों को वो अनुशासन में रह करके हरियाणा प्रदेश की बेहतरी के लिए अपने अपने विभाग में वो ठीक प्रकार से काम करें, इस प्रकार की आज़ादी उनको दी गई है।
क्या तबादलों तबादलों की बढ़ती संख्या को आजादी माना जाए कि बड़ी अगर संख्या में तबादले किए जा रहे हैं, ये आजादी है?
दूसरी प्रकार की संज्ञा देते हैं, ये कहीं ठीक नहीं है। देखिए, इसमें ये, ये एक बहुत सामान्य प्रक्रिया है, इसको इसको रूटीन की प्रक्रिया है।
जी, रूटीन। आप पहले भी कह चुके हैं कि मनोहर लाल खट्टर जो कि वर्तमान सीएम हैं हमारे, उन्हीं की अगुवाई में बीजेपी चुनाव लड़ेगी। क्या आपको लगता है उनकी स्वीकार्यता है इतनी?
देखिए, पूरी तरह से स्वीकार्यता है, पूरी तरह से स्वीकार्यता है।
हम्म।
इस मेरे ख्याल में आ, के साढ़े तीन साल में एक भी ऐसा मौका आया कि मुख्यमंत्री मनोहर लाल जी के ऊपर कहीं कोई इस प्रकार की कोई उंगली उठी हो, कोई निजी कोई एजेंडा लेकर के चलने की।
हम्म। क्या सीटें बदली जा सकती हैं इस बार? बड़े जो मंत्री हैं उनकी सीटें बदली जा सकती हैं, ये भी खबरें हैं।
देखिए, ऐसा कोई ऐसा कोई विचार अभी तक कोई हमारे संगठन में नहीं है।
जी।
हमारे सभी मंत्री बहुत बेहतर तरीके से काम कर रहे हैं, बहुत बेहतर तरीके से काम कर रहे हैं।
हम्म। हम्म। आपके एक सांसद हैं राजकुमार सैनी, उनका हमने पहले जिक्र किया। आपके एक और सांसद हैं धर्मवीर सिंह की बात कर ली जाए, उनका कहना रहा कि लोकसभा चुनाव नहीं लड़ेंगे। ऐसी स्थिति कैसे आ जाती है कि एक सांसद ये कहे कि लोकसभा चुनाव में नहीं लड़ूंगा?
देखिए देखिए ये हर कार्यकर्ता को अपनी बात कहने का एक अधिकार होता है, और अगर सांसद धर्मवीर सिंह ने कहा है तो कुछ सोच करके उन्होंने इस बात को कहा होगा।
हम्म। आखिरी जवाब ये कि कितना तैयार हैं आप लोग 2019 के लिए फिलहाल?
देखिए, जैसे आपने एक सवाल खड़ा किया था जींद रैली का, जब भारतीय जनता पार्टी हर बूथ के ऊपर से पांच पांच मोटरसाइकिल की सूची बना करके उनको बूथ से निकाल सकती है, 200 200 सवा दो सौ किलोमीटर का सफर तय करके रैली में पहुंचने के लिए, तो हमारी तैयारी तो आप इसी बात से समझ सकते हैं।
बहुत शुक्रिया आपका वक्त देने के लिए। तो ये थे हमारे साथ Subhash Barala साहब, जिनका साफ कहना है कि 2019 के लिए भी पूरी तरह से तैयार हैं, मुद्दों का चुनाव लड़ा जाएगा और केंद्र में पीएम साहब हैं नरेंद्र मोदी जी की बात कर ली जाए, साथ ही सूबे में मनोहर लाल खट्टर जिनका पहले ही घोषणा की जा चुकी है कि उनकी अगुवाई में चुनाव लड़ा जाएगा और पार्टी के अंदर, सरकार के अंदर कार्यकर्ताओं और जनता का पूरा विश्वास है।